यूपीएससी 2020 का प्रीलिम्स 4 अक्टूबर 2020 को संपन्न हो चुका है और उसके बाद अभी अभी रिसेंटली यूपीएससी ने क्या है कि 2019 का भी कट ऑफ निकाला है। ठीक? 2019 का भी कट ऑफ निकाला, क्या उससे पहले 2017 और 2018 में क्या क्या कट ऑफ रहे थे और रिलेटिवली पिछले सालों के मुकाबले, तीन साल के मुकाबले क्या प्रिडिक्शन रहना चाहिए यूपीएससी 2020 के प्रीलिम्स के खतरनाक प्रीलिम्स के बाद कट ऑफ, वो जरूर हम लोग यहाँ पे जानेंगे। ठीक, तो इसके लिए ये पिक वाली जो मैंने बनाई है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें आप ये समझिएगा कि देखिए यहाँ पे UPSC PRELIMS CUT OFF 17 का, 18 का, 19 का, जनरल कैटेगरी, ओबीसी, एससी, एसटी और पीएच का, क्योंकि अलग अलग रहता है पीएच 1 2 3 कैटेगरी के अनुसार, तो वो यहाँ पे मैंने नहीं लिया है। बाकी ईडब्ल्यूएस भी ले लिया जो कि 17 और 18 में एप्लीकेबल नहीं था, लेकिन 19, 2019 वाले एग्जाम में यूपीएससी ने कंसिडर किया था, क्योंकि उसके बाद ये लागू हुआ है। ठीक, 2019 से लागू हुआ है। तो 2000, अब देखिए 2020 में एक ही कैटेगरी वाइज चलेंगे तो आपका जो है 2017, 18, 19, ठीक, जनरल कैटेगरी का दो एक सौ पाँच गया था कट ऑफ, अट्ठानवे अट्ठानवे रहा। फिर ओबीसी का जो देखिए बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है, तीन मार्क्स का फर्क रहा ओबीसी का, यहाँ पे दो से भी कम का रहा और यहाँ पे भी तीन मार्क्स का लगभग लगभग फर्क है। एक सौ दो, छियानवे दशमलव छः छः और पचानवे दशमलव तीन चार रहा। मतलब देख रहे हो एक एक निगेटिव मार्किंग कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। ठीक, एससी कैटेगरी का जो था आपका 88.66 था, काफ़ी डिफरेंस है जनरल से अगर देखा जाए तो यहाँ पे नब्बे दो और एक सौ पाँच, ठीक है, पंद्रह सत्रह नंबर करीबन डिफरेंस है आपका। यहाँ से देखिए आपका 2018 में भी जो है आपका कितना चौदह मार्क्स का डिफरेंस था, यहाँ पे 17 मार्क्स का, यहाँ पे 14 मार्क्स का और यहाँ पे भी 16 मार्क्स का डिफरेंस था पिछले साल एससी कैटेगरी का। और इसी तरीके से आप देखिए 2017 में तो एससी एसटी का सेम था, ठीक, लेकिन यहाँ पे भी देखिए वही चौदह साढ़े चौदह मार्क्स का डिफरेंस है और यहाँ पे पिछले साल बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस आ गया जनरल कैटेगरी से अगर देखा जाए। यहाँ पर ये कंपेयर नहीं कर रहा हूँ, खाली एक वो बता रहा हूँ कि अगर कोई, क्योंकि जनरली बात होती है कि भाई जनरल कैटेगरी का कितना जा रहा है तो उस हिसाब से हम बाकी भी कैटेगरीज का निकालते हैं। तो 98 था तो 98 मतलब आप समझ रहे हो 21, करीबन 21 मार्क्स का फर्क था एसटी कैटेगरी के लिए और पिछले साल के हिसाब से ईडब्ल्यूएस जो है 8 मार्क का फर्क आया था। ठीक है, तो ये इस तरीके से पिछले तीन सालों का जो है कट ऑफ हम लोगों ने देखा, ईडब्ल्यूएस का भी इस साल भी कैटेगरी होना चाहिए। और जो पेपर आया है यूपीएससी का, जो 2020 का पेपर आया है, बहुत ही खूबसूरत पेपर था। वो चाहता है कि आप current affair भी पढ़ें, लेकिन उसकी बेसिक अंडरस्टैंडिंग बैकग्राउंड को जानते हुए, ठीक, आप सिर्फ ये नहीं कि current affair रटते पहुँच जाएं, बेसिक अंडरस्टैंडिंग उसको समझें, और आपके अगर बेसिक स्ट्रांग होंगे तभी आप ज़िंदगी में कोई भी कंडीशन आ जाए, क्योंकि हर समय तो बुक्स में लिखे हुए प्रॉब्लम्स तो नहीं आएंगी, नई नई प्रॉब्लम रोज आ रही हैं, कोरोना किसने देखा था, तब भी आप उनको टैकल कर पाओगे अगर आपके बेसिक अंडरस्टैंडिंग और बेसिक्स फाउंडेशन बहुत ज़्यादा मजबूत होगी। तो इसलिए जो हमारा PREDICTION है वो ये है कि इस साल जो है सभी कैटेगरी में, अब इसका जो है कम जाएगा, मुझे लगता है कि 92 से 95 के बीच में जाना चाहिए, ठीक, क्योंकि सीटें कम हैं और इसलिए 92 टू 95 होना चाहिए, तो उसी अकॉर्डिंगली आप जो है बाकी कैटेगरीज का भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये UPSC PRELIMS का छोटा सा एक कंपैरिजन था CUTOFF का और PREDICTION है, जो कि सही भी हो सकता है गलत भी हो सकता है, कोई भी श्योरिटी के साथ नहीं कह सकता, बट 92 से 95 के बीच में PREDICTION है कि रहना चाहिए, उसी हिसाब से आप कैलकुलेट कर सकते हैं ओबीसी, एसटी, एससी और ईडब्ल्यूएस के लिए। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है।